क्या आप एक Nursing Clinical Director हैं और आप Australia में काम करने, रहने या स्टडी करने के इचुक हैं? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है. इस वीडियो में, हम आपको Australia में Nursing Clinical Director के Career Scope और Profile से जुड़ी महत्वपून जानकारियों के बारे में बताने जा रहे हैं. इस वीडियो को इंग्लिश में देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लेक करें. थेलो दोस्तों, आपके अपने अंतर राष्ट्रिया Immigration Information Channel A to Z Immigration Updates में आप सभी का हार्दिक स्वागत है. आस्ट्रेलिया में प्रोफेशनल्स के लिए स्किल्स और करियर स्कोप पर हमारी विडियो सीरीज में हम एक नए विडियो के साथ फिर से हाजर हैं. इस विडियो में हम Nursing Clinical Director से एक Australia I Amplier की जॉब प्रोफाइल से संबंधित अपेक्षाओं के बारे में जानेंगे. हम Nursing Clinical Director के लिए उप्यूक तून इंडस्ट्री सेक्टर्स को देखेंगे. यहां Nursing Clinical Director को नौकरी के लिए आसान तथा अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं. हम Nursing Clinical Director के प्रोफाइल पर आस्ट्रेलिया में काम करने के लिए न्यून्तम एज्यूकेशन और एक्स्पीरियन्स की जरूरतों को भी देखेंगे. हम यह भी देखेंगे कि आपके प्रोफाइल के लिए स्किल, लेवल, लाइसेंस और रेजिस्ट्रेशन की क्या जरूरते हैं. हम Nursing Clinical Director के प्रोफाइल पर काम करने वाले पुरुष तथा महिलाओं की जेंडर रेशियो और मुख्य आईउ वर्ग पर भी चर्चा करेंगे. वीडियो के एंड में हम आपको अलग-अलग वीजा आउप्शन के बारे में बताएंगे जिन में मुख्य हैं, आस्ट्रेलिया में काम करने, पर्मनेंट रेजिदेंसी पाने और इस प्रोफाइल पर आस्ट्रेलिया में पढ़ाई करने के वीजा आउप्शन तो पूरी जा चलिए सबसे पहले नजर डालते हैं आपके प्रोफाइल दिस्क्रिप्शन पे आस्ट्रेलिया में हर व्यवसाय के लिए एक स्पश्ट तथा सुलजा हुआ प्रोफाइल दिस्क्रिप्शन बनाया गया है जिसे एक कोड के द्वारा नामांकित किया जाता है इस Code को Australia New Zealand Standard Classification of Occupation यह ANZSCO Code कहा जाता है यह ANZSCO Code आपको किसी भी प्रफेशन में आपकी जिम्मेदारियां तथा जॉब रोल के बारे में जानकारी देता है Australia की राष्ट्रिय स्टेटिस्टिक्स एजेंसी, Australian Bureau of Statistics, ABS in Codes के रिचता है और ABS के द्वारा ही इन Codes को समय समय पर Evaluate और Revise किया जाता है तो चलिए अब आपके व्यवसाय के ANZSCO Profile Definition के बारे में जानते है Nursing Clinical Director के Profile का ANZSCO Code 134212 है ABS के Original Content की Authenticity को बरकरार रखने के लिए Profile Description और कुछ दूसरे तत्यों को हम यहां इंग्लिश भाषा में ही दिखाएंगे ताकि उनकी originality और integrity बनी रहे Nursing Clinical Director plans, organizers, directs, controls and coordinates nursing programs and clinical services in a hospital, aged care or other health service facility, maintains standards of nursing care, provides leadership to ensure an appropriately skilled nursing and midwifery workforce, and contributes to health service planning Australia में ऐसे बहुत से इंडस्ट्री सेक्टर्स हैं जहां आपके Profile के Candidates के लिए रोजगार के अच्छे अवसर हैं आए एक बार कुछ जरूरी जॉब सेक्टर्स और इंडस्ट्रीज पर नजर डालते हैं Nursing Clinical Director के Profile पर काम करने वाले ज्यादातर Candidates मुख्य रूप से Health Care और Social Assistance, Public Administration और Safety, और Education और Training में कार्यरत हैं Australia में अलग-अलग व्यवसायों में आवश्यक्ता के हिसाब से Employees की शिक्षा से जुड़ी विभिन मांगे हो सकती हैं और आपका Skill Level Australian Bureau of Statistics के हिसाब से तै होता है एक Nursing Clinical Director के Profile पर काम करने के लिए आपके पास Bachelor Degree या बराबर की अन्य योगिता जरूरी है और Nursing Clinical Director का Skill Level एक है Australia और New Zealand के हिसाब से इस ग्रूप के Job Level में Bachelor Degree और Higher Qualification की जरूरत होती है इसके इलावा कुछ केसेज में Educational Qualification की जगह पर आपका 3-5 वर्ष का संबंधित Experience भी काम आ सकता है अन्य कुछ मामलों में आपको Experience के साथ On-Job Training की जरूरत भी हो सकती है अगर आप Australia में Skilled Immigration Visa के लिए Application फाइल करते हैं तो आपको Migration Skills Assessment की जरूरत रहती है जो आपके Profile के हिसाब से अलग-अलग Assessment Bodies के जरूरत की जाती है हर Assessment Body का अपना अलग Assessment Criteria और Experience की अलग-अलग जरूरते होती है अगर आप Nursing Clinical Director के Profile पर Skill Assessment फाइल करना चाहते हैं तो आपको 5 वर्ष Experience की जरूरत है यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि Experience की ये Requirement सिर्फ Skill Assessment के लिए मान्य है परन्तु Employees की जॉब के लिए Experience Requirement इससे अलग हो सकती है आईए अब जानते हैं कि आपके काम में आमूमन किस उम्र के लोगों की ज्यादा हिस्सेदारी है Australian Bureau of Statistics के लेटिस्ट सर्वे के हिसाब से आपके Profile पर जॉब करने वाले लोगों का Main Age Group में 44-54 वर्ष है और औसतन आयू 51 साल है जैसा कि आप जानते ही है कि अलग-अलग व्यवसायों में पूरुशों और महिलाओं की गिंती तथा रेशियो काम के हिसाब से अलग-अलग होती है तो आईए अब आपके Profile में पूरुश तथा महिलाओं की जेंडर रेशियो पर नजर डालते हैं Nursing Clinical Director में महिलाओं का 80.8 प्रतिशत हिस्सा है Australia में ज्यादातर Profiles में काम करने का नियत समय एकसा नहीं है और ज्यादातर skilled workers, full-time या part-time basis पर काम करते हैं Full-time या part-time काम करने पर आपका वेतन हफते या घंटों के हिसाब से तैग किया जाता है अगर हम आपके Profile की बात करें तो Nursing Clinical Director के Profile के 80.8 लोग full-time काम करते हैं इस फील्ड में full-time काम करने वालों के लिए हफते में average काम करने का time 36.8 घंटे हैं Job openings की गिंती, Company Turnover और Employment Growth के उपर निर्भर करती है पिछले 5 सालों तक के Statistics के हिसाब से इस फील्ड में expected Job openings 10,001 से 25,000 के बीच हैं Nursing Clinical Director के केस में यह गिंती और सतन सत्र पर है ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले कुछ वर्षों में यह अंक अच्छी वृद्धी दर प्राप्ट कर सकता है Australia में कुछ ऐसे काम है जहां Applicants को अपने Profile से जुड़े Licensing Body से License तथा Registration लेने की जरूरत होती है अगर हम Nursing Clinical Director के Profile की बात करें तो इस Profile के लिए हमें License तथा Registration की कुछ केस में जरूरत हो सकती है अब हम सबसे महत्वपून Factor Average Weekly Earning को स्टड़ी करेंगे Australia में सभी व्यवसायों की ओसतन सापताहिक आए 1300 AUD है ABS के हालिया सवे के मुताबिक Nursing Clinical Director का ओसतन सापताहिक वेतन Tax Deduction से पहले 1515 AUD है जिसमें से आपके Salary Slab के अनुसार Tax की कटोती करी जाती है अगर आप किसी भी स्ट्रीम में Permanent Residency के लिए Application File करना चाहते हैं तो Process शुरू करने के लिए पहला कदम Migration Skill Assessment है इसके अलावा कुछ केसे में जैसे Work Permit या अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद Professional Year शुरू करने के लिए आम तोर पर Migration Scale Assessment के Positive Result की जरूरत होती है अस्ट्रेलिया में विभिन Profile Categories के लिए अलग-अलग Assessment Bodies है Nursing Clinical Director के लिए Migration Skill Assessment, Australian Nursing and Midwifery Accreditation Council, ANMAC के द्वारा की जाती है अगले सेक्शन में हम आस्ट्रेलिया में जॉब के लिए अपलाई करने और नौकरी पाने के कुछ जरूरी स्टैप्स के बारे में चर्चा करेंगे हम सबसे ज्यादा मशहूर तथा जाने माने जॉब पोर्टल को भी देखेंगे यहाँ आप अपने प्रोफाइल से जुड़े विभिन रोजगारों के लिए मौजूदा आप्शन्स को देख सकते हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अभी तक ये विडियो पसंद आई है तो आप हमें सब्सक्राइबर टारगेट 50,000 चैलेंज को हासिल करने और जीतने में हमारी मदद करें क्रिप्या अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वर्ष के आंद तक 50,000 सब्सक्राइबर्स को अचीव करने के हमारे लक्षे को प्राप्त करने में हमारी मदद करें हम आपके सहयोग की सराहना करते हैं और अगर हमें इस वीडियो पर 100 लाइक्स मिलेंगे तो हम आपके लिए इस प्रोफाइल के पी आर प्रोसेस और विजा फाइलिंग पर एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे इसके इलावा हमें कमेंट में ये जरूर बताएं कि आप इस सीरीज में नेक्स्ट वीडियो किस विशे पर देखना चाहते हैं क्या आप आस्ट्रेलिया में नौकरी के लिए आनलाइन या ओफलाइन अप्लाइन अप्लाइ करना चाहते हैं? अगर आप फिलहाल आस्ट्रेलिया में हैं या फिर इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल या किसी अन्य जगह से भी किसी आस्ट्रेलियन जॉब के लिए अपलाई करना चाहते हैं, तो एक प्रोफेशनल के रूप में आपके लिए सबसे कठिन कार्य, जॉब आप्शिन्स धूनना तथा सही तरीके से जॉब के लिए अप्रोच करना होता है, एक अच्छी आस्ट्रेलियन जॉब प्राप्त करने के सफर में कई जरूरी स्टेप्स शामिल होते हैं जैसे कि आस्ट्रेलियन स्टाइल रिज्यूम बनाना, कवर लेटर तैयार करना, उच्छे जॉब पॉटल खोजना, अपने सेक्टर की जॉब्स के लिए ऑनलाइन या ओफलाइन अपलाई करना तथा ओनलाइन ओफलाइन इंटर्व्यूज के लिए तयारी करना, अपना बायोडिता तथा रिज्यूम तैयार करने से पहले, आपको यह समझना चाहिए कि आस्ट्रेलियन इंप्लॉय को विजेता में बदल सकता है, अगर आप एक प्रफेशनल ऑस्ट्रेलियन स्टाइल रिज्यूम तैयार करना चाहते हैं, तो आप हमारी एक्सपर्ट रिज्यूम राइटिंग टीम की सेवाई ले सकते हैं, या हमारी रिज्यूम से संबंधित विडियोज को देख सकते हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलियन स्टाइंडर्ड के हिसाब से एक परफेशनल रिज्यूम लिखने की जानकारी उपलब्ध है, अस्ट्रेलिया सरकार ने जॉब एक्टिव नाम से रोजगार ढूंडने के लिए एक विश्ववयापी सेवा दी है, अपने डेरिकेटिट पॉर्टल www www.jobsearch.gov.au के जरीए, जो बैक्टिव, Employers और Jobs ढूंडने वाले, दोनों की मदद करता है, बिना किसी फीके ये आपके लिए सही नौकरी ढूंड सकता है, इसके इलावा आप हमारी टीम के साथ अपना CV भी साजह कर सकते हैं, जिससे आप Direct Employers और Employment Agency के हमारे Valuable Network को आपके लि के लिए हमारी टीम से मदद ले सकते हैं, Adzuna, Career One, Career Jet, और Indeed Australia, Australia में ओनलाइन नौकरी खोजने के लिए कुछ दूसरे पसंदीदा नाम है, इसके इलावा Top 15 Job Portals की एक Detailed List भी डाउनलोड करें, जहां आप अपनी प्रोफाइल के लिए Australia में सबसे Suitable Employment का अवसर पाने के लिए Online Apply कर सकते हैं, अब हम Australia के Permanent Residency या Work Permits पाने के लिए उपलब्ध Visa Sub Classes के बारे में संक्षेप में जानेगे, Australia में बहुत से Pathway Programs और Visa Sub Classes हैं जिनके जरिये एक Professional Australia में Work Permit या Permanent Residency पा सकता है, इन Visa Sub Classes को मुख्य रूप से निमनलिखित Categories में Divide किया गया है, जो है Skilled Migration Visors, Sub Classes 189 यो की Permanent Residency पाने की Direct Sub Class है State या Regional Nomination Visors, Sub Classes 190 और 491 यो State Nomination के द्वारा PR तथा TR पाने के रास्ते हैं Permanent Residence, Skilled Regional, Visa Sub Classes 191 और 887 यो की 491 तथा 489 की Continuity में PR पाने के रास्ते हैं Employer Sponsored Visors, Sub Classes 186, 187, 482 और 457 जिनके द्वारा आप Employers से सीधी Sponsorship या Nomination के थ्रू PR तथा Work Permit प्राप्ट कर सकते हैं Business Innovation, Investment और Entrepreneur Stream Visors, Sub Classes 188 और 188 जिसके द्वारा आप किसी व्यवसाय में इन्वेस्ट करके या फिर किसी इनोवेटिव आइडिया यो की Australia को Economically तथा Socially Help कर सके के द्वारा PR तथा Work Permit प्राप्ट कर सकते हैं कुछ Specific Targeted Sectors के लिए Global Talent Visa और Sub Class 476 Skilled Recognized Graduate Visa एक अन्य विकल्प हैं इनमे से ज्यादातर वीजा, Applicants को काम करने का अवसर देते हैं और Australia में हमेशा के लिए Settle होने का मार्प्रदर्शित करते हैं हाला कि ये वीजा आम तोर पर उपलब्ध तो रहते हैं लेकिन हर Occupation के लिए हमेशा खुले नहीं होते हैं तो अगर आप देखना चाहते हैं कि Nursing Clinical Director के प्रोफाइल के लिए कौन से वीजा सब प्लास से खुले हैं तो आप Description में दिये गए लिंक पर क्लिक करें आप Nursing Clinical Director के लिए PR Filing पर बनी हमारी Dedicated वीडियो भी देख सकते हैं जिसका टाइटल Australian Permanent Residency and Work Visa Filing Process for Nursing Clinical Director है इस सीरीज में आपको Nursing Clinical Director के लिए Permanent Residency फाइल करने की Step by Step जानकारी मिलेगी वीडियो में अब चर्चा करने वाली अगली बात आस्ट्रेलिया में Study और सेटल होने के लिए उपलब्द वीजा विकल्प और वीजा सब काटेगरीज हैं तो आएए इसकी एक संक्षिप ज़लत देखते हैं अगर आप एक स्टूडेंट हैं और Nursing Clinical Director बनना चाहते हैं आस्ट्रेलिया पढ़ाई और सेटल होने के लिए दुनिया के सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकता है एक स्टूडेंट सब क्लास 500 के तहट अपना Study विजा फाइल कर सकता है हर स्टूडेंट को पढ़ाई के दौरान काम करने का अधिकार मिलता है और सब क्लास 485 के तहट पढ़ाई खत्म करने के बाद Work Permit भी मिलता है जिसे Post Study Work Visa कहा जाता है अगर आप Study Visa में इंटरिस्टेड हैं और अपने लिए Best Colleges और Universities के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो Study Visa से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक करके Expert Advice ले सकते हैं इस वीडियो के लिए हमारी टीम ने अलग-अलग authentic sources से जानकारी को एकठा करने और verify करने में कड़ी मेहनत की है अगर अब तक की वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई है और भविश्य में भी इसी तरह के प्रयासों को जारी रखने के लिए आप हमारी टीम को appreciate या प्रेरित करना चाहते हैं तो कृपिया हमारे चैनल को subscribe करें और bell icon को दबाएं साथ ही इस वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ सरूर share करें अगर आपको immigration से संबंधित किसी और जानकारी या मदद की जरूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी तरह की पूछताच करना चाहते हैं तो आप हमारी registered migration consultants की team के साथ हिक expert counseling session ले सकते हैं हमारे माहिर consultants आपकी profile के बारे में अच्छे से समीक्षा करके आप से detail में चर्चा करेंगे इस expert session से आपको हर मुम्किन immigration options को ढूरने में मदद मिलेगी हम आपको आपके profile से जुड़ी हकीकत और आंकडों के साथ हर सच्चाई बताएंगे सो अगर आप तसली से अपने immigration की opportunities के बारे में जानना चाहते हैं तो अभी description में दिये गए booking link पर click करें और अपना expert session reserve करें हम अपने दुनिया भर के दर्शकों के लिए सभी तरह की immigration की सेवाओं के साथ उन्हें one-stop online platform देते हैं आप हमारे immigration में माहिर टीम के जरिये online counseling session, migration skills assessment की application filing और सभी तरह के visa processing में मदद पा सकते हैं हम Australia में companies को विदेशी manpower hire करने तथा work और दूसरे visas की filing वो अन्य संबंधित activities में भी मदद करते हैं इसलिए अगर आप Australia में अपनी company चला रहे हैं तो हम आपकी company के लिए best suitable employees ढूंडने में आपकी मदद कर सकते हैं अगर आप अपने skill assessment और immigration के लिए अपनी eligibility की assessment खुद से करना चाहते हैं तो description में दिये link पर click करें और अपनी self assessment खुद चेक करने के लिए हमारी app भी download करें अपनी profile के बारे में और जानकारी के लिए हमारे work visa, immigration और skilled migration की filing से जुड़े सभी videos देखें और हमारे YouTube चैनल को subscribe, like और share करना न भूले दुनिया भर की immigration की ताजा और सच्ची जानकारी जानने के लिए bell icon को भी जरूर दबाएं ताकि आपको हर नए वीडियो का notification सबसे पहले मिले हमें आशा है कि इस वीडियो से आपको Australia में आपके career की opportunities के बारे में detailed जानकारी मिली होगी इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और जल्द ही हम एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे